इसी प्रकार से महाराज श्री के श्रीमुख से कथा प्रसंगों का निरंतर आनंद लेने के लिए पूज्य श्री के आधिकारिक YouTube channel को जरूर SUBSCRIBE करें और BELL ICON को दबा दें।
जनकराज ने आकर स्वागत किया, समाज को लेकर कुशल क्षेम हुआ। भगवान लक्ष्मण भैया आए, दर्शन हुआ, स्वागत किया समाज ने। जनक जी महाराज प्रभु को देखे तो देखते रह गए और दोनों भाइयों को देखकर जनक जी विश्वामित्र जी से पूछ बैठे, प्रभु ये दोनों बालक हैं, ये कौन है? ऋषिपुत्र हैं अथवा राजपुत्र हैं? मेरे मन को सहज वैराग्य है, मेरा सहज विरागी मन इन दोनों बालकों में लग गया। सहज विराग रूप मन मोरा, थकित होत जिम चंद ताते प्रभु पूछूं सत्य भा कहो नाथ। हे नाथ, मेरा सहज वैरागी मन इनमें लग गया। ब्रह्म सुख का त्याग करके इनका दर्शन करके सुख पा रहा है। इसलिए बार बार आपसे पूछता हूं, ये दोनों बालक कौन है? कहीं स्थान पे मन लग जाता है, किसी वस्तु में मन लग जाता है, किसी जीव में मन लग जाता है, बहुत रम जाता है। कारण प्राकृत लगाव के कारण। किसी किसी का मन कहीं कहीं इतना रम जाता है, वहां से उसको जाने का मन नहीं करता। किसी जीव में मन रम जाता है। परिवार में आप देखें 22 लोग हों, 50 लोग हों, लेकिन किसी किसी में बहुत मन रम जाता है और उसके सारे दुर्गुण हमको सद्गुण जान पड़ते हैं। दुर्गुण उसका दिखता ही नहीं है। यहां ऋषिवर कहते हैं, विदेहराज इन्हीं बिलोकत यति अनुरागा बरबस ब्रह्म सुख। तब गुरुदेव ने कहा, राजन आप उचित कहते हैं। ए प्रिय सब ही जहां लगी प्रा मन मुस्काए राम।
जगत में जितने जीव हैं सबको प्राण के समान प्रिय हैं। भगवान मुस्कुराए। मुस्कुराने का अर्थ यह है कि भगवान गुरुदेव से निवेदन कर रहे हैं कि प्रभु, वास्तविक स्वरूप को अभी छिपा के ही रखना उचित रहेगा। आप जानते हैं मुस्कुराने का अर्थ भी यही होता है। बातचीत में कोई अच्छा, ये मुस्कुराना श्रेष्ठ समाज में अच्छा नहीं माना जाता है। कोई दो लोग संवाद कर रहे हो, तीसरा मुस्कुराए, इसको बहुत उत्तम नहीं मानते। मुस्कुराने का अर्थ ही है कि बात कोई और है, कहीं नहीं जा रही है, छिपा के रखी जा रही है। परंतु परमात्मा जब जब मुस्कुराते हैं तब तब लीला को आगे बढ़ा देते। गुरुदेव ने कुछ छिपा करके बताया। रघुकुल मनि दशरथ के जाये, मम हित लागिन रे। अयोध्याधिपति दशरथ जी महाराज के दोनों पुत्र हैं। मैं यज्ञ कर रहा था, एतदर्थ मैं मांग करके लाया। राम लक्ष्मण इनका नाम है और बड़े बलवान हैं। हमारे यज्ञ की रक्षा की, अनेक असुरों का समापन किए। राम ब्रह्म है, ये गुरुजी ने नहीं बताया, क्योंकि गुरुजी तो पहचान ही गए थे जब ताड़का को गति दी प्रभु ने, परंतु नहीं बताए, ये छिपा गए। अब मिथिलापति कहते हैं, प्रभु आपके चरण का दर्शन करके मैं अपने सौभाग्य को क्या गाऊं। ये दोनों भैया कितने सुंदर हैं, इनकी प्रीत कितनी पवित्र है। आहा, आप चक्रवर्ती महाराज के पुत्रों के साथ यहाँ कृपा किए हैं। अस्तु, हमारे यहाँ जो विशेष अतिथि गृह है आप वहां वास लीजिए। जो विशेष अतिथि गृह है, अति विशिष्ट अतिथि गृह, उसका नाम है सुंदर सदन। महाराज विश्वामित्र जी महाराज को ऋषि मंडल के साथ राम लक्ष्मण प्रभु पूर्वक उसी निवास में स्थान दिया गया। भोजन हुआ, विश्राम। संध्या बेला में जब 5 बजा तो गुरुदेव ने सत्संग प्रारंभ किया। संध्या बेला सत्संग की बेला है, भक्त और भगवान के मिलन की बेला है, दिवस को रात्रि से मिलन की बेला है। इसलिए साधक लोग इस समय संध्या वंदन करते हैं। रात्रि संध्या पूर्व होती है।
और सत्संग प्रारंभ हुआ। गुरुदेव सत्संग सुनाने लगे, राम लक्ष्मण प्रभु सुनने लगे। इतने में लक्ष्मण जी महाराज का मन थोड़ा उचटा। मैंने आपसे पहले दिन ही कहा, बच्चे बहुत देर सत्संग नहीं सुनते, जितनी देर सुने उनको सुनाइए, फिर वो खेले कूदे, उनका अपना व्यवहार है, सुनाइए अवश्य, क्योंकि बचपन को सुनना ही अनिवार्य है। बचपन ही युवावस्था को पाकर रहने का अभ्यास करता है। युवावस्था यदि बचपन में स्वभाव नहीं बना तो सुनती नहीं है, इसलिए बचपन को सुनाना है। भगवान समझ गए, राम अनुज मन की गति जानी, भगत बसलता राम जी ने हाथ जोड़कर गुरुदेव भगवान से निवेदन किया, प्रभु नाथ लखनपुर देखन चाह, प्रभु सकोच डर, जो रावुर आय सुमय पावों, नगर दिखाई तुरत। गुरुदेव भगवान ने अनुमति प्रदान कर दी। जाय देखिया बहु नगर, सुख निधान दो भा, करहु सुफल सबके सुंदर। जाइए देखाइए, देखने आइए, दिखाइए। देखिए, नगरों में जब प्रतिमाएं रखी जाती हैं भगवान की, तो पहले उनका नगर भ्रमण होता है अथवा पश्चात नगर भ्रमण होता है। क्यों? जिनके सारे अंग सुरक्षित हैं, व्यवस्थित हैं, उनको इनका बोध नहीं होता है। ये इसलिए परंपरा डाली गई है कि जो लोग चल नहीं सकते अथवा जो पर्दानसीन बहुएं हैं, वो भी भगवान का मंगल दर्शन प्राप्त कर लें। भगवान और गुरुदेव ने लीला बनाई कि ये तो जा पाएंगे जा पाएंगे, अयोध्या वाले दर्शन कर लिए, मिथिला वाले दर्शन कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, क्यों न राम जी को एक बार मिथिला में भ्रमण ही करा दें। तो भ्रमण की परंपरा है। प्रणाम करके गुरुदेव को चले और जैसे ही प्रवेश किए, सखा लोग उस वय के आ गए। बाबा ने कहा, देखन नगर उपसुत आए, देखन नगर
उपसुत आए,
समाचार पुरवासिन पाए।
समाचार पुरवासिन पाए।
धाये धाम
काम सब त्यागी, धाये धाम काम सब त्यागी।
मनहु रंग निधि लोटन लागी, मनहु रंग
लूटन लागी,
मनहु रंग निधि
लूटन लागी, मनहु रंग लूटन लागी।
नगर दर्शन में राजपुत्र आए हैं, सुनकर सब नगरवासी दौड़ पड़े। अब जो माँ की 8 सखियां हैं उन्होंने अपना अपना भाव समर्पित किया। कौन है? एक ने परिचय दिया। अरे महाराज देखे क्या? देखे तो प्रतिज्ञा भूल जाएंगे, चुप कर, संभव नहीं है। पांचवी ने कहा संभव नहीं है तो हम लोगों के जीवन में यदि पुण्य संग्रह ब्रह्मा जी मानते होंगे तो उनकी कृपा से संभव हो जाएगा। छठवीं ने कहा ये बता, ये इतने कोमल हैं, शिव जी के इतने कठोर धनुष को तोड़ पाएंगे? सातवीं बोली, जिस भगवान ब्रह्मा ने धनुष बनाया, शिव जी का सिया जी को जन्माया है, उन्हीं भगवान ब्रह्मा ने सांवले वाले को जन्माया है। ये वही करेंगे जो ब्रह्मा जी रचना बनाए हैं। आइए सखियों का भाव बोली है एक सखी राम को देख कर, बोली है एक
सखी राम को देख कर,
रच दिए हैं विधाता ने जोड़ी सुघर,
रच दिए हैं विधाता ने जोड़ी सुघर।
पर धनुष कैसे तोड़ेंगे बारे कुंवर।
पर धनुष तोड़े बारे कुंवर।
बड़े कोमल है ये बात, सब में शंका बनी की बनी रह गई,
सब में शंका बनी बनी रह गई।
सब में शंका बनी,
बनी की बनी रह गई।
बोली दूसरी सखी छोट देखन में है,
बोली दूसरी सखी छोट देखन में है,
पर चमत्कार इनका नहीं
जानती, पर चमत्कार इनका नहीं जानती।
क्या। एक ही बाण में ताड़का राक्षसी,
एक ही बाण में ताड़का राक्षसी,
उठ सकी ना पड़ी की पड़ी रह गई। उठ सकी पड़ी।
ना पड़ी के पड़ी रह गई।
इसी तरह सुनते रहिए, चैनल को SUBSCRIBE करिए, BELL ICON को दबा दीजिए और पुण्य अर्जन के लिए अपनों में शेयर करिए।